हेलो नमस्कार साथियों, मेरा नाम देवेश सावित्री देवी राजपूत है और आज हम आ चुके हैं दीपेंद्र राजपूत के घर पे, जो कि यूक्रेन में फंसे थे। और इस कार्यक्रम में मेरे सहयोगी अभय दुबे जी। आइए बात करते हैं दीपेंद्र से, कैसे क्या हालात हैं, वो वहाँ पर क्या कर रहे थे, कैसे आना हुआ, सरकार का क्या सहयोग मिला, यूक्रेन की तरफ से क्या सहयोग रहा, ये सभी चीज़ों पे चर्चा करेंगे और जानेंगे कैसे वो कब आए घर पे और कैसा उनको महसूस हो रहा है। चलिए चलते हैं। नमस्कार। आ, आप अ, यूक्रेन में कब गए थे पहली बार?
मैं शायद 2019 में गया हूँ।
वहाँ पे आप क्या कर रहे थे?
मैं एमबीबीएस की मेडिकल की स्टडीज़ कर रहा था, मेडिसिन के लिए।
अभी आपका कौन सा सेमेस्टर चल रहा होगा?
थर्ड ईयर के सेकंड सेमेस्टर में था।
ये जो यूक्रेन और रूस का अ, जो युद्ध चल रहा है, शुरुआत हुई थी, तो आपको कब पता चला था कि हालात ख़राब हो रहे हैं और आपने क्या उस समय निकलने की कोशिश की या आपने सोचा कि अभी तो हालात ठीक हैं, आगे की आगे देखी जाएगी?
नहीं, एक्चुअली जो रशिया का जो भी न्यूज़ मिल रही थी हम लोगों को यूट्यूब के थ्रू या जो भी चैनल्स के थ्रू, उसके हिसाब से बस इतना ही लग रहा था कि रशियन आर्मी बिल्डअप कर रही है और अपनी एक्सरसाइज वगैरह कर रही है, रूटीन एक्सरसाइज, क्योंकि एम्बेसी की तरफ से कोई एडवाइजरी जारी नहीं हुई थी। आ, शायद अंटिल 24 को जब अटैक हुआ, एयर स्ट्राइक हुई है, मॉर्निंग में हम लोग जब सो के उठे तब हमें पता चला कि एयर स्ट्राइक हो गई है, हमारे सिटी में भी, हमारे टाउन में भी हो गई है। हमारा जो एयरपोर्ट टाउन वाला था तो हमारे से 10 से 12 किलोमीटर दूर है, उस पर बम्बार्डमेंट हुई है। तब तब एडवाइजरी सिर्फ इस इस चीज़ के लिए जारी हुई थी कि अब स्टूडेंट्स जो हैं, उससे पहले एक एडवाइजरी जारी हुई थी कि जो लोकल पीपल्स हैं जो वहाँ पे जॉब वगैरह कर रहे हैं उनके लिए जारी हुई थी, स्टूडेंट्स के लिए नहीं हुई थी, क्योंकि हमारी यूनिवर्सिटी कह रही थी सब कुछ नॉर्मल है और यूनिवर्सिटी खुद को ऑनलाइन नहीं करना चाहती थी स्टडीज़ को, वो कह रही मेडिकल की स्टडीज़ ऑनलाइन नहीं करेंगे, क्योंकि स्टूडेंट्स ये चाह रहे थे अगर ऑनलाइन हो जाती तो हम लोग अपनी कंट्री चले जाते हैं। काफ़ी स्टूडेंट्स ने टिकट वगैरह करवा ली थी जाने के लिए, तीन मार्च के आसपास की टिकट हुई थी, पर जब चौबीस को एयर स्ट्राइक हुई है तब जा कर के एम्बेसी थोड़ी एक्टिव हुई है और एम्बेसी को शायद ऑर्डर्स मिले होंगे इवैक्यूएट करने के लिए बच्चों को या कहीं भेजने के लिए। पच्चीस या छब्बीस को दोबारा अटैक हुआ हमारे टाउन पे, तब बच्चे थोड़े सीरियस हुए और थोड़ा डर भी पैदा हुआ कि हाँ अब थोड़ा सीरियस है मैटर, क्योंकि हम लोग वेस्टर्न यूक्रेन में हैं और फाइट जो है, फ्रंट जो है वो ईस्टर्न यूक्रेन की तरफ था, तो हमें नहीं लग रहा था कि यहाँ तक ऐसा कुछ होने वाला है, इसलिए सब लोग रिलैक्स थे। फिर जब जब इतना ज़्यादा कुछ होने लगा तब हम लोग डीन वगैरह से बात की कि हाँ हमें मतलब अपनी कंट्री जाने के लिए अलाउ किया जाए और हमारी यूनिवर्सिटी को ऑनलाइन किया जाए। छब्बीस तारीख को हम लोगों ने खुद के व्हीकल्स मतलब एम्बेसी से ऑर्डर्स आ गए थे यूनिवर्सिटी को कि बच्चों को इवैक्यूएट करवाया जाए। डीन ने भी गाड़ी वगैरह करवा दी थी, बट एक दिन डिले कर दिया उन्होंने। जाना हमें सैटरडे को था, पर डीन की तरफ से गाड़ियाँ बुक संडे के लिए हुई थी, तो बच्चों ने डिले करने से बेटर समझा कि हम अपनी बसेस कर लेते हैं और हम खुद ही निकल जाते हैं। तो ऑलमोस्ट पूरा फर्स्ट ईयर से लेकर के सिक्स ईयर सभी बच्चों ने ग्रुप्स बनाए और सबने पंद्रह पंद्रह बीस बीस सीट्स की गाड़ियाँ बुक करके पर्सनल व्हीकल करके सब लोग निकल गए रोमानिया बॉर्डर की तरफ। हाँ, ये कंफर्म हो एक्चुअली उस वक्त ये कंफर्म नहीं हो पा रहा था हमें किस बॉर्डर की तरफ जाना है, तो जब ये कंफर्म हुआ कि रोमानिया बॉर्डर ओपन है और वो सपोर्ट कर रहा है तो हम लोग उस तरफ निकल गए थे।
तो ये इसके लिए आपने मतलब खुद से ही आपने सोचा और निकल गए, मतलब सरकार या यूक्रेन की तरफ से ऐसा कोई मैसेज नहीं आया या भारत सरकार की तरफ से कि आपको इस बॉर्डर पहुंचना है?
हाँ, ये एक्चुअली इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से जो एम्बेसी है, एम्बेसी कंटिन्यूसली टच में थी। एम्बेसी का सिर्फ एक ही कहना था कि जब तक किसी दूसरी कंट्री के बॉर्डर्स ओपन होने के लिए कंफर्म चीज़ें नहीं हो जाती तब तक आप लोग जहाँ हैं वहीं रहें, निकलना स्टार्ट ना करें। तो जब सब चीज़ें कंफर्म हो गई हैं तभी हम लोग वहाँ से निकले, तब तक इंतज़ार किया है। और यूक्रेनियन गवर्नमेंट की तरफ से कोई सपोर्ट जैसा कुछ नहीं कह सकते क्योंकि वो लोग खुद ही अपने वॉर में थे। तो इंडियन गवर्नमेंट ने सिर्फ जब एडवाइजरी जारी कर दी, कंफर्म कर दिया कि वो ये बॉर्डर सपोर्ट कर रहा है, आप लोग इस तरफ निकल सकते हैं, तभी हम लोग निकले हैं।
अच्छा, जब आप सुबह उठे थे और आपको पता चला कि बमबारी आपके पास हो चुकी है, उस समय का माहौल आपके और आपके आसपास के लोगों का कैसा था, कैसा महसूस कर रहे थे?
देखिए एक्चुअली जब हम लोग सुबह सो के उठे थे तब हमारे पास तीन चालीस में मेरे पास कॉल आ गया था। मेरे दोस्त का एक दिल्ली में फ्रेंड है, तो वो यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहा है। एक्चुअली उसने मुझे ये मैं फ़ोन कॉल करके मुझे बताया कि ऐसा ऐसा हो गया है। तब बिलीव नहीं हुआ कि हाँ मतलब ऐसा कुछ हुआ है। फिर हमने फ़ोन वगैरह स्टार्ट किए, क्योंकि तीन चालीस वहाँ का तीन चालीस का मतलब यहाँ लगभग साढ़े तीन घंटे का डिफरेंस रहता है। तो जब हम लोग ये सब चीज़ें देखे, आपस में बात बात किए, तब भी हमारी यूनिवर्सिटी चल रही थी, हमारी क्लासेस चल रही थी, हमें क्लास लेनी थी, हम क्लास ऑनलाइन ऑनलाइन कर दिया गया था। हाँ, हमने ऑनलाइन क्लास उस दिन भी ली थी। और हम लोगों ने फिर हाँ उस दिन फिर हमें ये समझा कि हो सकता है मे बी हमें महीने भर के लिए अपना राशन, खाने पीने का सामान, सबसे इम्पोर्टेंट पैसा और पानी, हमने पानी स्टोर किया। एटीएम्स में लाइन लग गई, मेडिकल स्टोर्स में लाइन लग गई, तो तीन तीन चार चार बच्चों के ग्रुप बनाए, कोई पानी स्टोर करने के लिए गया, कोई खाना स्टोर करने के लिए गया, किसी ने मेडिसिन ली। तो अपनी तरफ से जितना कर सकते थे हम लोग कर रहे थे। ये एक दिन में हमने किया शाम तक सब कुछ, और अगले दिन एडवाइजरी जारी हो गई थी कि आप लोग यूक्रेन छोड़ दें, और हमने भी प्लानिंग कर ली, गाड़ी वाड़ी बुक कर ली, और फिर वहाँ से हम लोग निकल आए हैं।
अच्छा, बीच में क्या ऐसे भी हालात बने कि जो नेट वगैरह वहाँ बंद कर दी? क्योंकि जब मैं लास्ट टाइम आपके घर आया था और आपकी माताजी आपसे संपर्क करना चाहिए थी, पता चला कि एक दिन पहले से संपर्क नहीं हो पाया, कुछ नेट वगैरह कनेक्शन।
वो एक्चुअली हम लोग थोड़ी थोड़े चार पाँच छः घंटे के लिए शेल्टर में चले गए थे, अंडरग्राउंड शेल्टर्स में, बंकर्स में, वहाँ शायद नेटवर्क नहीं आ रहा था, इसी वजह से। जिस दिन हम लोग जिस दिन निकले उससे एक दिन पहले दोबारा स्ट्राइक हुई थी, तो फाइटर प्लेन हमारे सामने गिर गया था, तो उसको देख के हम सब लोग थोड़ा डर गए थे। तो रात का समय हम लोग लगभग पाँच से छः घंटे शेल्टर में रहे थे, वहाँ हम लोग बैठे रहे होंगे, तब शायद नेटवर्क नहीं आया होगा, मम्मी से बात नहीं हो पाई थी तब शायद।
अच्छा, एक वीडियो बहुत वायरल हो रहा है इस समय, उसमें कितनी सच्चाई है कि अगर आपकी गाड़ी में इंडियन फ्लैग लगा है या आप आपके पास है तो आपको कोई कुछ नहीं कहेगा, उसमें यूक्रेन भी मदद करेगा, रूस के भी अगर फोर्स होगी वो भी मदद करेगी। ये सच्चाई है या सिर्फ ये वायरल वीडियो ही है?
ऐसा कुछ नहीं, ये ये रियलिटी है, ये रियलिटी है कि इंडियन फ्लैग को देख करके वो लोग सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि जो हम जब हम बॉर्डर क्रॉस कर रहे थे तो बॉर्डर क्रॉस करने के टाइम पे वहाँ पे जो यूक्रेन आर्मी थी उन्होंने भी सपोर्ट किया, उन्होंने अदरवाइज़ हमें वो कम से कम पंद्रह सोलह किलोमीटर पहले वो गाड़ियाँ छोड़नी पड़ती। और इंडियन फ्लैग को देख करके उन्होंने अच्छा जेस्चर शो किया और हमें लगभग बॉर्डर से लगभग दस से बारह किलोमीटर की दूरी तक जाने दिया। तो हम और उतना ही कम पैदल चलना पड़ा हमें। और यूक्रेन जहाँ हम थे जिस एरिया में, वहाँ पर अभी रशियन आर्मी ने इन्वेड नहीं किया था, तो रशियन आर्मी का वहाँ कोई रोल नहीं था। बट हाँ, जो ज़्यादा ख़राब एरिया है वहाँ पे रशियन आर्मी इंडियन फ्लैग को सपोर्ट कर रही है, ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा, जैसे इंडियन जो है सरकार है, भारत सरकार अपने बच्चों को निकाल रही है, क्या अन्य देशों ने भी ऐसी कोशिश कर रहे हैं और वो कितना सफल आपको दिख रहे थे?
देखिए, जो वहाँ पे वहाँ पे पाकिस्तानी काफ़ी हैं, काफ़ी बच्चे हैं पाकिस्तान के। अब उनकी गवर्नमेंट क्या कर रही है ऑफिशियली तो मुझे नहीं पता है, बट हाँ ये रियलिटी है कि काफ़ी बच्चों ने इंडियन फ्लैग यूज़ किया है सिर्फ उस वॉर जोन को क्रॉस करने के लिए और एक सेफ़ बॉर्डर तक पहुँचने के लिए उन्होंने इसका यूज़ किया है। बाकी अदर गवर्नमेंट्स क्या कर रही हैं ये तो मुझे नहीं मालूम है।
अच्छा, जब आप बॉर्डर पार कर रहे थे, चूँकि वहाँ का टेम्परेचर बहुत कम रहता है, क्या कुछ ऐसी स्थितियाँ बनी आपको खाने पीने की दिक्कत या सर्दी से लेके या कुछ ऐसे लोगों को बच्चों से जानकारी मिली कि उनको 10-10 किलोमीटर बर्फ़ में चलना पड़ा, क्या आपके साथ भी ऐसी स्थितियाँ बनी?
देखिए, मेरे साथ मुझे बर्फ़ में तो नहीं चलना पड़ा, क्योंकि जिस दिन हम लोगों ने इवैक्यूएशन किया, निकले हम लोग अपने टाउन से, उस दिन टेम्परेचर लगभग एक डिग्री तक था दिन में, और हमारे पास अपने खाने पीने का थोड़ा बहुत सामान था और पानी था। हमें लगभग दस किलोमीटर पैदल चलना पड़ा, तो वो टाइम ठीक था, बुरा नहीं था, क्योंकि हम पाँच बजे चले तो हम आठ साढ़े आठ बजे तक बॉर्डर के पास पहुँच गए थे। हाँ, बॉर्डर पहुँचने के बाद जैसे जैसे रात होती जा रही थी टेम्परेचर गिरता जा रहा था, तो जब हम बॉर्डर को क्रॉस करने की कोशिश कर रहे थे तो तकरीबन हमें बारह से अठारह घंटे लगे हैं बॉर्डर क्रॉस करने के लिए। तो उस टाइम टेम्परेचर माइनस फोर तक चला गया था, सर्दी काफ़ी अच्छी थी, वहाँ ज़रूर दिक्कत हुई थी उस वक्त। सिर्फ वो बॉर्डर क्रॉसिंग का जो टाइम था ना, जो बारह घंटे या अठारह घंटे मान लो, वो थोड़ा ख़राब था बस।
तो आप रोमानिया रोमानिया में आए, वहाँ पे आप कितना समय तक रुके और फिर उसके बाद आप भारत के लिए आपको फ़्लाइट या फिर जो भी यात्रा के लिए और भी हवाई जहाज़ अलग तरीके भेजे गए, तो कितना समय आपको रहना पड़ा?
आ, ये मान लीजिए मैंने जब बॉर्डर क्रॉस किया है, बॉर्डर क्रॉस करने के बाद एम्बेसी के व्हीकल्स ने हमें वहाँ पिकअप कर लिया। वहाँ से हमारे पासपोर्ट्स लेकर के वीज़ा वगैरह का जो भी ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन था वो होने के बाद हम वहाँ से डायरेक्ट बस चल दी है हमारी। वहाँ से हमने तकरीबन छः घंटे सफ़र किया है बाई बस उनके कैपिटल पहुँचने के लिए। और कैपिटल हम लोग पहुँचे हैं, वहाँ जा कर के हमें एक शेल्टर होम था, अच्छा था, काफ़ी फैसिलिटीज़ थी सोने के लिए, खाने के लिए, नहाने के लिए, एवरी फैसिलिटी अवेलेबल थी। तो उसके बाद हम वहाँ लगभग एक से डेढ़ दिन रुके हैं वहाँ पर। शेल्टर होम में हमें डेढ़ दिन रुका गया। हमने हमने लंच दो बार किया, एक बार डिनर किया है, तो डेढ़ दिन हम वहाँ रुके हैं। और वहाँ उसके बाद हमें एयरपोर्ट के लिए शाम को तकरीबन चार या पाँच बजे लेके गए हैं। जब हम एयरपोर्ट पहुँचे हैं, एयरपोर्ट पहुँचने के बाद हमें वहाँ पे कुछ वॉलंटियर्स मिले हैं, उन्होंने हमारे डॉक्यूमेंटेशन किया, जो भी नाम वगैरह लिखना था वो सब, जितनी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं वो सब की। तो एयरपोर्ट में तकरीबन तीन से चार घंटे हम एयरपोर्ट पे रहे हैं और दस बजे लगभग हमें ये कंफर्म हुआ है कि हमारे लिए आज हमें फ़्लाइट रात में मिल जाएगी, क्योंकि तब तक हमें कंफर्मेशन नहीं थी, क्योंकि बहुत बच्चे थे वहाँ पे। वो डेट वाइज जिस जिस हिसाब से जिसने बॉर्डर क्रॉस किया है उस हिसाब से प्रायोरिटी दे करके वो फ़्लाइट्स दे रहे थे। तो 26 तारीख को जिन्होंने बॉर्डर क्रॉस किया था उन्हें पहले प्रायोरिटी दी जा रही थी, हमने 27 को क्रॉस किया था, तो हमें लग नहीं रहा था कि हमें फ़्लाइट आज मिलेगी, हमें कल की मिलेगी, हम इस उम्मीद में थे। बट स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ थोड़ी कम होने की वजह से 27 तारीख वालों में से कुछ बच्चों को ले लिया गया, तो हमारा नंबर उसमें आ गया उस लिस्ट में। तो 27 को तकरीबन मैं रात में दो बजे एयर इंडिया की फ़्लाइट में बैठ गया था।
तो ये फ़्लाइट कहाँ पे आई थी, मुंबई, दिल्ली या किसी अदर जगह?
मैं दिल्ली में ही, दिल्ली लैंड किया था आईजीएमएस में।
दिल्ली से आगे का क्या कैसा चार्ट रहा आपको यहाँ तक आने में?
दिल्ली रात में जब उतरा हूँ, रात में सॉरी नहीं, मैं सुबह मॉर्निंग में उतरा हूँ, तो वहाँ से निकलने के बाद मुझे वहाँ पे कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल मिल गया जिन्होंने मुझे रिसीव किया, जो यूपी गवर्नमेंट के ऑफिशियल होंगे, उन्होंने मुझे वहाँ रिसीव किया, मुझे बाहर गेट तक लेकर के आए, welcome किया उन्होंने अच्छे से। और बाहर व्हीकल खड़ा था इनका गवर्नमेंट का ही, वो मुझे उसमें बिठा करके जो यूपी भवन है वहाँ तक लेके गए हैं, वहाँ मुझे रूम दिया है, मैं वहाँ फ्रेश हुआ हूँ, नहाया धोया है, खाना खाया मैंने। और उसके बाद नीचे आकर के पासपोर्ट की कुछ फॉर्मेलिटीज़ थी वो मैंने एंटर की, और एंट्री के बाद उन्होंने एक व्हीकल अरेंज किया मेरे लिए। एक्चुअली वो ग्रुप बना रहे थे कि एक एरिया के बच्चे मिल जाएँ, तो उन्होंने जैसे हम पाँच छः लोग एक एरिया के हो गए, तो उन्होंने हमारे लिए एक व्हीकल अरेंज कर दिया और वो व्हीकल हर बच्चे को अपने घर घर तक छोड़ता हुआ आया। तो रात के डेढ़ बजे
अच्छा, अभी जैसे कि आपके आप बताएं कि इधर एरिया के आपके साथ आए, और भी ऐसे लोग अभी क्या वहाँ पर हैं जो फंसे या सबको बॉर्डर तक आ गए इंडियंस जो भी हैं?
देखिए भैया, मैं जब तक जिस तारीख को मैंने मतलब जिस तारीख को मैंने बॉर्डर क्रॉस की है, मेरे बॉर्डर क्रॉस करने के दो दिन बाद तक मेरे जानने वालों ने बॉर्डर क्रॉस किए। मेरे खुद के बैचमेट थे, मेरे सीनियर्स थे, उन लोगों ने मेरे मैंने सत्ताईस को बॉर्डर क्रॉस की तो कई लोगों ने अट्ठाईस को भी की है और शायद एक को भी की है। तब तक तो मुझे जानकारी मिलती रही कि मेरे जानने वाले वहाँ लोग क्रॉस कर रहे हैं। बट फ़िलहाल मैंने सुना है कि अब जिस दिन मिनिस्टर्स लोग गए हैं, रोमानिया ही गए हैं, तो वहाँ पे फिर काफ़ी चीज़ें सुधर गई हैं, क्योंकि वहाँ बॉर्डर थोड़ा भीड़ कम हो गई है, बच्चे आराम से निकल पा रहे थे। जितना स्ट्रगल हमने किया उस वक्त उतना स्ट्रगल नहीं हुआ है फिर बाद में।
युद्ध चल रहा है, इसको आप किस तरीके देखते हैं? रूस जो कि भारत का एक दोस्त है, यूक्रेन है जिसने भारत का सपोर्ट नहीं किया समय समय पे, लेकिन हम इन चीज़ों को अभी दरकिनार करते हुए ये जानना चाह रहे हैं, आप वहाँ के यूक्रेन में रहे, आपको क्या लगता है क्या सही है क्या गलत है और कहाँ तक ये पहुँचना चाहिए? क्योंकि हालात दिन पे दिन बिगड़ रहे हैं, सात दिन हो चुके हैं युद्ध चल रहा है, रूस मानने को तैयार नहीं है, यूक्रेन की तरफ से भी उस तरीके से संभवता संभावना नहीं दिख रही है कि युद्ध ख़त्म हो रहा है। आप इस युद्ध को किस तरीके से देख रहे हैं? क्या आपको लगता है कि ऐसे युद्ध से किसी का लाभ तो होना नहीं, नुकसान ही है, लेकिन फिर भी आप क्या सोचते हैं?
देखिए, फ़िलहाल नुकसान, पर्सनल नुकसान की बात करूं तो पता नहीं अनसर्टेनिटी है कि कब तक के लिए युद्ध चलेगा, कब तक कॉलेज बंद रहेंगे, डिग्री का क्या होगा, बच्चे आपस में बात कर रहे हैं, हज़ारों सवाल, अपनी पर्सनल लाइफ से तो रिलेटेड सवाल हैं ही, सबको अपनी टेंशन है कि डिग्री का क्या होने वाला है। और रहा सवाल अगर मैं बड़े लेवल पे बात करूँ कि वॉर का क्या होने वाला है, तो ये तो सिर्फ पुतिन ही बता सकते हैं। ये उन्हीं का डिसीजन है, वो चाहें तो बंद कर सकते हैं, वो चाहें तो कंटिन्यू रहेगा जब तक यूक्रेन रशिया की दी गई शर्तें ना मान ले। और रहा सवाल इंडिया का जो स्टैंड है, इंडिया अपनी स्टैंड पे बिल्कुल सही जगह पर है, डिप्लोमेटिकली वो बाहर है सभी चीज़ों से, ना वो यूक्रेन को खुल के सपोर्ट कर रहा है, ना रशिया का अपोज कर रहा है, तो वही सेम।
आप चूँकि यूक्रेन में थे, आपको क्या लगता है सही और गलत अगर आपसे पूछा है यूक्रेन सही है या रूस सही है इस युद्ध में?
देखिए, गलत सही की बात हम नहीं कर सकते, इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि हर किसी की अपनी अपनी परिस्थिति है। यूक्रेन अपनी जगह पर डिफेंड कर रहा है खुद को, ठीक है, सिर्फ अपनी स्वायत्तता बचाने के लिए डिफेंड कर रहा है, वो डिफेंसिव मोड में है क्योंकि रशिया उसको अटैक कर रहा है। उसका रीज़न यही है कि हालात कहीं ना कहीं से तो गड़बड़ हुए ही हैं, तो रशिया अपनी जगह पे सही है, यूक्रेन अपनी जगह सही है, मैं किसी को गलत सही नहीं बोल सकता, वो अपनी अपनी लड़ाई लड़
अच्छा, वहाँ पे एक चीज़ और आई थी कि जो लोकल के लोग हैं उनको आर्मी में ज्वाइन करने के लिए बोला गया। वहाँ पे जो लोकल के लोग हैं उनको आर्मी ज्वाइन करने के लिए बोला गया है ताकि जो युद्ध है, क्योंकि अब जो सैनिक है कम पड़ रहे हैं और जब युद्ध होता है देशों हालात बनते हैं तो इस तरीके की चीज़ें करनी पड़ती हैं। क्या इस तरीके की चीज़ें शुरू हो गई थी या अभी सिर्फ उनको मैसेज दिया गया?
रहे हैं। ये स्टार्ट हो गया था एक्चुअली। ये जो भी मतलब वहाँ जो यूक्रेन की गवर्नमेंट थी उन्होंने ये बोला था कि जो भी आर्मी ज्वाइन करना चाहता है वो बिना वीज़ा के आकर के भी ज्वाइन कर सकता है। और उन्होंने अपने ही खुद की कंट्री के 18 साल से लेकर के, सॉरी 16 साल से लेकर के 60 साल तक के जो भी मेल्स हैं उनको कंट्री छोड़ने से मना कर दिया था। और वॉलंटियरली जो जाना चाहता है, जो ज्वाइन करना चाहता है वो कर सकता है। ये सही था।
ये तो हो गए वहाँ के हालात। जब घर आए तो कैसा महसूस हुआ?
ठीक ही है, सब रिलैक्स है। घर आने से ज़्यादा टेंशन इस चीज़ की है, एक्चुअल में पूछो तो कि डिग्री का क्या होगा, गवर्नमेंट क्या डिसीजन लेगी। सबसे इम्पोर्टेंट सवाल फ़िलहाल घर तो आना इम्पोर्टेंट था ही, इस चीज़ की तो खुशी है सभी को कि हाँ अनसेफ एरिया से सेफ़ एरिया जाना ज़्यादा बेटर है, क्योंकि सेफ़ तो हमें रोमानिया पहुंच के फील हो गया था कि हमने बॉर्डर क्रॉस कर लिया तो रोमानिया में है, ठीक है सब कुछ, बस इंतज़ार कर रहे थे कब घर पहुँचेंगे, तो जितना टाइम लगना था उतना लगा, चार पाँच दिन जितना भी था। अब सवाल सिर्फ एक ही चीज़ का है माइंड में कि डिग्री का क्या होगा।
बिल्कुल, क्योंकि अगर माना कि ऐसे कुछ हालात बने कि वो यूनिवर्सिटी जहाँ पे आपने पढ़े और वहाँ पे आपको कुछ समय बाद पता चलता है कि उस यूनिवर्सिटी के आसपास के हालात बहुत ख़राब हो चुके हैं, तो आपने जो अपना समय बिताया, अपना आपने जो भी चीज़ें खर्चा की, सब चीज़ें वो बहुत मायने रखती हैं। क्या आपको लगता है कि भारत सरकार बच्चों को लेके कुछ आगे कुछ संभावना है कि वो डिग्री, जैसे अगर वहाँ के हालात इस तरीके नहीं बनते हैं तो आगे की जो उनकी शिक्षा है कुछ उसको प्लान कर सकती है, आप लोग आगे चल के मांग करेंगे अगर हालात सही नहीं होते हैं?
देखिए, मांग का तो ऐसा है कि जो भी जितने बच्चे आए हैं सभी लोग जो एक कॉमन डिमांड रखेंगे सबकी वही डिमांड होगी। और गवर्नमेंट से सिर्फ यही रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि अगर वहाँ हालात सही हो जाते तो हम वहीं जाके पढ़ना चाहेंगे, और अगर वहाँ हालात बहुत ख़राब हैं, हम वहाँ नहीं जा सकते हैं, या कोई ऑल्टरनेटिव पाथवे अगर गवर्नमेंट देखती है तो यही रिक्वेस्ट है कि यहाँ हमें एडमिशन दिया जाए, या जिस हिसाब जो भी गवर्नमेंट सही समझे, सभी लोगों के लिए जो कॉमन डिसीजन ले गवर्नमेंट ठीक ही ले, मतलब डिग्री एटलीस्ट पूरी होनी चाहिए और सही तरीके से होनी चाहिए, बस यही है।
चलिए, मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं कि आप घर आए, आप बधाई आपको, और आपकी जो आगे शिक्षा है उसके लिए भी जल्द से जल्द कुछ ऐसा निष्कर्ष निकले कि आपकी जो शिक्षा है वो समय पर पूरी हो और आप जल्द ही डॉक्टर बने और देश की सेवा के लिए आप प्रयासित रहें। तो ये मेरे साथ दीपेंद्र राजपूत थे और उन्होंने विस्तृत तौर पे बताया कि कैसे क्या हालात थे, किस तरीके निकले, क्या समस्या आई और अब वो घर आ गए, मैं कैसा महसूस कर रहे हैं और आगे पढ़ाई को लेके उनके क्या वो सोच रख रहे हैं। इन सभी चीज़ों को उन्होंने खुल के जवाब दिए। फिर मिलेंगे किसी और यूक्रेन से लौटे भारतीय के साथ, तब तक के लिए आप देखते रहिए तेजस खबर। धन्यवाद।